बंधुओं नमस्कार। आज के इस प्रकरण में हम संस्कृत के संवादों को बोलकर एक उसका अपना आनंद उठाएंगे। संस्कृत भाषा बहुत ही मधुर भाषा है, उसकी अपनी बोलने की शैली है और उसको देखिए किस तरह से हम दैनिक दिनचर्या में प्रयोग करते हैं। इसको मैं आपके सामने लेकर आया हूं। प्रातः काले मित्र संभाषणम, प्रातःकाल मित्रों में बातचीत। मित्रों, पहले मैं संस्कृत में संवाद बोलूंगा, फिर उसका हिंदी में रूपांतर करके भी आपको बताऊंगा। गोपाल बोलता है, मित्र रमेश सुप्रभातम। उसका आप हिंदी में रूपांतर देखिए, मित्र रमेश सुप्रभात। अब रमेश भी संस्कृत में जवाब देता है, मित्र सुप्रभातम त्वम कुशलोसी। रमेश कहता है, सुप्रभात मित्र, तुम कुशल से हो। अब पुनः गोपाल संस्कृत में कहेगा, आम अहम कुशली अस्मि भवान स्वकुशलम वदतु। गोपाल ने कहा, हाँ मैं कुशल हूं, आप अपना हालचाल बताओ। इस पर रमेश संस्कृत में उत्तर देता है, अहमपि सपरिवारेण कुशलोस्मि, मैं भी सपरिवार कुशल से हूं। इस पर गोपाल संस्कृत में जवाब देता है, सदा कुशलः एव भवतु, हमेशा कुशल ही रहे। रमेश इस पर कहता है, त्वं प्रातः काले एव कुत्र गन्तुं तत्परः असि, तुम सुबह ही कहां जाने के लिए तैयार हो। इस पर गोपाल जवाब देता है, अद्य कार्यालये एका सभा अस्ति, तस्याः सर्वं दायित्वं ममोपरि एव अस्ति, अतः प्रातः काले एव गच्छामि। आज कार्यालय में एक सभा है, उसकी सारी जिम्मेदारी मेरे ऊपर ही है, इसलिए सुबह ही जा रहा हूं। इस पर रमेश कहता है, तब कार्यालय कति सदस्याः सन्ति, तुम्हारे कार्यालय में कितने सदस्य हैं? तो गोपाल ने जवाब दिया, मम कार्यालये पंचसप्ततिः सदस्याः सन्ति, अहं सर्वेषां सदस्यानां अध्यक्षः अस्मि। मेरे कार्यालय में पचहत्तर सदस्य हैं, मैं सभी का अध्यक्ष हूं।
इस पर रमेश कहता है, अति हर्षस्य विषयः, मम पक्षतः वर्धापनम स्वीकरोतु। यह बहुत खुशी की बात है, हमारी बधाई स्वीकार करो। इस पर गोपाल कहता है, धन्यवाद धन्यवाद। रमेश रमेश कहता है, गच्छतु भवान, विलंबः भविष्यति। आप चलो, देरी हो जाएगी। गोपाल कहते हैं, नहीं नहीं, पर्याप्तः समयः अस्ति, भवान चिंता मा करोतु, स्वविषये अपि किंचित कथयतु। नहीं नहीं, बहुत समय है, आप चिंता मत करो, अपने विषय में कुछ कहो। इस पर रमेश कहता है, भगवतः कृपया जीवनस्य रथम अग्रे सरति, द्वौ संतानौ स्तः, एकः पुत्रः एका पुत्री च। पुत्रः दशमी कक्षायां पठति, पुत्री सप्तमी कक्षायां पठति, भार्या गृहे एव निवसति। मम विषये तु भवान् जानाति एव। भगवान की कृपा से जीवन का रथ आगे चल रहा है। दो संतान हैं, एक बेटा और एक बेटी है। बेटा दसवीं कक्षा में पढ़ता है और बेटी सातवीं कक्षा में पढ़ती है। पत्नी घर में रहती है और मेरे विषय में तो आप जानते ही हैं। इस पर गोपाल कहता है, प्रातः काले भद्र पुरुषस्य दर्शनेन मम दिनम प्रसन्नतया व्यतीतम भविष्यति। सुबह अच्छे व्यक्ति के दर्शन से मेरा दिन खुशी से कट जाएगा। रमेश इस पर कहता है, एतादृशी वार्ता नास्ति, गच्छतु भवान, शुभम भवतु ते पंथाः। ऐसी बात नहीं है, आप जाइए, आपका मार्ग मंगलमय हो। गोपाल कहता है, गच्छामि अहम पुनः मिलिष्यावः। मैं जाता हूं, पुनः मिलेंगे। अगले भाग में एक नए संवाद के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।